है दोस्तों अज मैं आपके साम liền के आएं हूं किला के फुल का सब्ज़ी बनाना मेरी मम्मी के किचन गारडन में ने दो किला हैं वो गेर उत्रा हुआ है उसमें पुल आ गया है अब बड़ा हो गया है अब उसका फूल थोड़ा जा सकता है और उसमें अब क्लिएन ही आ रही हैं नीचे का फोल तोड़कर हम सबजी बना सकते हैं मेरे मम्मी सोरे को जल जड़ाती है रोज सुबह और उस बचे हुए पानी से अपने पेड़ पाधों का भी खयाल रखती हैं आईए देखते हैं हम मेरे मम्मी का किचन गार्डन उसमें छोटे-छोटे चीज कुन्रू है करेला है और भी कई नार है घिलो हैं यह सब लगाई हुई है मुंगा भी ही चीता फल यह सब हैं उनके पास और यह अपने अपने सीजन में सब फल बारी-बारी से देते रहते हैं उसी तरह से अभी केला का सीजन है केला आ गया है केला का फल आ गया है उसका फुल हम तोड़ने जा रहे हैं आई ये देखते हैं आपको दिखेते हैं मम्मी का मिर्ची का भरा हुआ और ये साबू दाना का पपड़ ये आप राजिता लगाई है मम्मी पेल है आप राजिता का ये कुंडरू का नाथ देखिए कितना सुंदर प्यारा दिख रहा है झाज हो ड्यूश्ड़ करता हुआ है एतो जा संब्स्का ये जुर्ष एखिए प्यूश्वग क्या है प्यादे देखिए लगाए जीतों पारा जू्तुश्या है पढुंभलों कर दो का देखिए, वर्ड़ों सुंदर आया है कि दूप में थोड़ा डाल दिये हैं अच्छे से सुख जाएगा कि ये बेल है कि फला भी हुआ है फूल लगा हुआ है कि आप कुछ बोलना साहती है अपने नाद बयार के लिए बहुत महनत से इसको बना के रखे हैं अब ज्यादा महनत लगता है इसमें हां महनत तो लगता है ज्यान देना पाता है जली समय निकार के इसकी आदमी जैसे सेवा करने पड़ता है ताब एक खल तुल देता है अब खल ताब लगता है यह फला हुआ है लेख सकते हैं यह करेला का भी फूल है करेला का फूल पीला रंग में होता है और कुंद्रों का फूल वाइट होता है का फेद होता है इस तो रसे है यह छोटा सा आता है फूल के नीचे इसका फल लगता है यही बढ़ता है फिर मेरे मम्मी का हरा हरा साड़ी और इनका हरा हरा बेल एक जैसे दिख रहा है आप देख सकते हैं बड़ा ही प्यारा सुन्दर वगीचा है कि चन गार्डन है आपको दिखाते हैं और आए हैं के ला के पास के ला का फूल तोड़ने के ला